हेलो दोस्तों, welcome है आपका मेरे चैनल The Untold Ambedkar में। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, इस चैनल का नाम पहले राइटिंग एंड एक्सप्लेनेशन था, पर मैंने चैनल का नाम बदल दिया है। बदलने के पीछे मुख्य कारण था, जो कंटेंट मैं चैनल पर डाल रहा हूँ उससे रिलेटेड ही नाम मैं सोच रहा था। इस चैनल को चलाने के पीछे मेरा मकसद Dr. Ambedkar की उन बातों को सामने लाना है जिसे हम नहीं जानते हैं। इस बात को ध्यान में रखते हुए मैंने चैनल का नाम The Untold Ambedkar रखा है। उम्मीद है आप सभी को ये नाम पसंद आएगा। दोस्तों, आज मैं उस टॉपिक पर बात करूंगा जिसे बहुत कम लोग ही जानते हैं और जो बहुत इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग है। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि किस तरह Dr. Ambedkar ने bal gangadhar tilak को एक केस में हराया था। ये जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि Dr. Ambedkar का कार्यकाल एज ए Lawyer कैसा रहा। दोस्तों, हम सभी अच्छे से जानते हैं कि Dr. Ambedkar एक महान अर्थशास्त्री, राजनीति तज्ञ और समाज सुधारक थे। Dr. Ambedkar ने भारत के संविधान लिखकर भारत के करोड़ों दबे कुचले लोगों को अधिकार दिए। ये सब तो हम बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, पर क्या हम ये जानते हैं Dr. Ambedkar एक Lawyer भी थे? कुछ लोग कह सकते हैं कि हाँ, हम जानते हैं, पर क्या वो लोग ये जानते हैं कि Dr. Ambedkar किस तरह के Lawyer थे और एज ए Lawyer उन्होंने किस तरह की केसेस लड़ी? इस सवाल का जवाब शायद आप लोग सोच रहे हों, तो इस वीडियो में आपको जवाब मिल जाएगा, ये मेरा दावा है। दोस्तों, वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, पर वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपको भी कुछ नई बात पता चले, और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। दोस्तों, जो संदर्भ मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा उससे मैंने रोहित दे के article lawyering as a politics the legal practice of Dr. Ambedkar bar at law से लिया है। और इस वीडियो में मैंने तीन केसेस कवर किए जो उस समय बहुत ज़्यादा चर्चा में रही है। तो चलिए जानते हैं पहली ऐसी केस जिसे Dr. Ambedkar ने एज ए Lawyer लड़ा था, जिसमें वो बचाव पक्ष में थे और केस को जीत लिया था। ये केस था फिलिप स्प्रैट का, जो एक ब्रिटिश कम्युनिस्ट थे। सरकार ने उनको सरकार के विरोध में जनता में नफरत फैलाने के आरोप में अरेस्ट किया था। उस वक्त Dr. Ambedkar ने एज ए जूनियर Lawyer बचाव पक्ष की तरफ से केस लड़ी थी। बचाव पक्ष की दलील थी कि हर आदमी को सरकार की आलोचना करने का अधिकार है और ऐसा करने पर उस व्यक्ति को सज़ा नहीं होनी चाहिए। और बचाव पक्ष ने ये कहा था कि फिलिप स्प्रैट ने जो कहा है और वो उन्होंने सरकार के विरोध में नहीं तो ब्रिटिश साम्राज्यवाद के विरोध में कहा। अंत में फिलिप स्प्रैट जीत गए, जो Dr. Ambedkar की भी जीत थी। दोस्तों, एक खास बात यह है कि Dr. Ambedkar हमेशा ही कम्युनिस्ट विचारधारा के विरोधी रहे हैं, पर एज ए Lawyer उन्होंने कम्युनिस्टों की भी केस लड़ी। इससे हम उनका प्रोफेशनलिज्म पता चलता है। दोस्तों, दूसरा केस भी Dr. Ambedkar ने कम्युनिस्ट के बचाव में ही लड़ा था। ये केस ट्रेड यूनियन के लीडर्स का था जो कम्युनिस्ट थे और उनके बचाव में Dr. Ambedkar खड़े हुए थे। उनका नाम वी बी कार्मिक, मनीबेन केरा, बी टी रणदीवे और अब्दुल मजीद था। Dr. Ambedkar ने बचाव पक्ष की ओर से जज को कन्विंस करते हुए कहा ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट 1929 में क्या खामियां है और वो किस तरह से सीमित मुद्दों पर हड़ताल की अनुमति देती है, ये सिद्ध करके केस को जीत लिया था। इस केस से हमें पता चलता है कि लेबर्स के लिए Dr. Ambedkar हमेशा उनके साथ खड़े रहे। और दोस्तों, तीसरा केस बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है। ये केस एक ब्राह्मण ने एक शेड्यूल कास्ट के लेखक और पब्लिशर के विरोध में किया था, जिसका नाम केशव जेधे था। उन्होंने एक किताब पब्लिश की थी जिसका नाम था देशाचे दुश्मन, और इंग्लिश में हम जिसे कहेंगे एनिमी ऑफ कंट्री।
उस किताब में केशव जेधे ने बाल गंगाधर तिलक और विष्णु शास्त्री चिपलूनकर को देश के दुश्मन बताते हुए लिखा था कि बाल गंगाधर तिलक और विष्णु शास्त्री ये देश के दुश्मन हैं और ब्राह्मणवाद जो असमानता पर आधारित है उसे ये बचाने का काम करते हैं। उस ब्राह्मण वकील ने इस मुद्दे को मानहानि का केस बनाकर कोर्ट के सामने रखा था। बचाव पक्ष में डॉक्टर अंबेडकर ने कहा कि तिलक, चिपलूनकर ये दोनों मर चुके हैं और शिकायतकर्ता तिलक या चिपलूनकर के रिश्तेदार नहीं है, तो इस तरह की केस करने का कोई आधार उनके पास नहीं है। आगे डॉक्टर अंबेडकर ने कहा कि केशव जेधे ने जो किताब लिखी है वो उन्होंने किसी इंडिविजुअल के लिए नहीं तो समस्त ब्राह्मण समाज के लिए कहा है, जिसके विरोध में व्यक्तिगत मानहानि का केस नहीं बनाया जा सकता, और ये केस भी डॉक्टर अंबेडकर ने जीत लिया। तो दोस्तों, ये मेरी एक छोटी सी कोशिश थी जिसमें मैंने डॉक्टर अंबेडकर किस तरह से वकालत करते थे ये बताने की कोशिश की है। अगर आपको मेरी कोशिश ज़रा भी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए ताकि मुझे ऐसे और वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता रहे। आपका कोई सुझाव या कमेंट है तो प्लीज़ उसे ज़रूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।